जो प्यार के नाम पर केवल हवस्पूरी करते हैं और फिर उसी प्यार को सरयाम निलाम करते हैं उनकी सचाई मैं इस वीडियो के माद्यम से आपके सामने लाने का पर्यास कर रहा हूँ उमीद है आपको ये कड़वी सचाई पसंद आएगी आप सब काम छोड़ दीजिए बस पांच मिनट मुझे चाहिए इस वीडियो को देखने के लिए एक लड़की समाज को क्या बताती है पहले तो आप वो सुनिए एक ही सकूल में पढ़ते थे और प्यार हो गया अब उसके बगैर जीना मेरा दुसवार हो गया दूरिया नजदीकियों में इस तरह बदलती रही उसके साथ गूमने फिरने का विचार हो गया खुआबों को हकीकत के पर जब मैंने लगते देखे दिल मेरा खिल के गुलजार हो गया बेट कर उसकी गाड़ी से हवाओं से बाते करने लगी आखों में बसा सपना साकार हो गया गाड़ी की रिफ्तार को फिर मैंने थमते देखा सुनसान डगर में उसको बढ़ते देखा कुछ सहमी पर प्यार में विश्वास नजर आया पर ये क्या मैंने उसको अपनी और बढ़ता हुआ पाया चूकर मेरे सरीर को वो मुझ से बोला तुम ही मेरी सबनन तुम ही मेरी सोला मुझ से कितना प्यार करते हो यह तो बताओ जरा अपने योवन का रस पान तो कराओ उसकी इन हरकतों से मैं सहम गई तूट गया सपना और मैं बिखर गई कोई नहीं था सुनने वाला मैं क्या कर पाती उसकी हर हरकत वो रोरो के गले लगाती उस वक्त क्या करती मैं समझ न पाई उसने मेरे मोबाइल से पिच्चर भी बनाई प्यार के नाम पर उसने हवस है मिटाई रोती रही मैं उसे उफ तलक न आई जीते जी मारना क्या होता है उस वक्त समझ में आया जब मैंने यूटूब पे खुद को नंगा पाया की थी मैंने महबत और क्या मैंने पाया ये सब कुछ देख कर मैंने मोत को गले लगाया जो नादानिया मैंने की तुम नहीं कर जाना पढ़ने बेजा माबाप ने पढ़ने में दिल है लगाना महबत के नाम पर कभी खुद को न लुटाना मुहुबत के पीछे हवस चुपी है ये सब को बतलाना थोड़ा कड़वा है मगर लड़कियों के लिए सत्य है मुझे पता है इस वीडियो को देखने के बाद बहुत सारे लड़के लड़कियां गाली देंगे मुझे मैं ये नहीं कहता कि प्यार करना गलत है लेकिन ऐसा प्यार मत करो जो तुम्हारे जिसम से करता हो आज के लड़के लड़कियां प्यार करते हैं बस प्यार के इजहार के पंदरा दिन बाद ही हम बिश्तर हो जाते हैं अरे धू है ऐसे प्यार पर जो प्यार निभाने के लिए अपना जिसम का सोधा करना पड़े चलो यहाँ तक भी मान लिया कि ये प्यार है तो ये कैसा प्यार है जो उसी नगन अवस्था में सेलफी लेते हो ये कुन सा प्यार है साब एक कड़वा सत्य सुनो लड़कियो ये सेलफी इसलिए लेते हैं क्योंकि तुम्हें बलेक मैल करे और हर बार तुम उसकी रखेल बन कर रहो और जिस दिन मना कर दिये कि नहीं मुझे ये सब अच्छा नहीं लगता क्यों करते हो ये सब उस दिन पता है क्या होगा वोही अर्द नगन फोटो, एफ-वीबे और वडसाप पर वाइरल किया जाएगा तो उस दिन सोचो तुम्हारे परिवार वालों पर क्या भी देगी तुम्हारे पांच मिनट के मजा से तुम्हारे परिवार वालों को जिंदगी भर की सजा मिलेगी अरे थू है से प्यार पर आप सब लड़कियों से विंती है कि ऐसा कोई भी काम ना करें जिससे आपके परिवार को समाज में नजर जुका कर चलना पड़े क्योंकि ये जो इज़त होती है सबसे अनमौल चीज है इसे बनाने में बहुत वक्त लगता है लेकिन बिगाडने के लिए शिर्फ एक ही गलती काफी है मैं एक बार फिक कहता हूँ प्यार करना गलत बात नहीं है लेकिन प्यार जिसम से नहीं जान से करो वैसा प्यार मत करो जिससे आपके परिवार वालों को इज़द निलाम करना पड़े अब बहुत लड़किया मुझे एक सवाल करेंगी कि तुम लड़कियों को समझाने से अच्छा लड़कों को समझाओ तो सुनो तुम्हारी मरजी के खिलाफ लड़कों के बाप की उकात नहीं है कि वो तुम्हें टच करें अगर मैंने इस वीडियो में कुछ गलत कह दिया तो मैं फिर से बोल रहा हूँ कि मुझे माफ कर देना मैंने वही बोला जो मैंने अब तक अपनी जिन्दकी में देखा और मैसूस किया और हमेशा मैं वही बोलता हूँ जो मुझे दिखाई देता है अगर आप लोगों की कोई राय है तो कॉमेंट बोक्स में जरूर दे साथ ही इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ अपने परिवार वालों के साथ और आप फेस्बूक पर जितने भी ग्रूप में एड हैं उन सभी में इसे सेर करें ताकि ये बाते ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच सके इन बातों में मुझे पता है सुधाराना ना मुनकिन है लेकिन खोशिस करना हमारा काम है